नमस्कार दोस्तों, माँ चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक छोटे से गांव में आए हुए हैं और यहाँ पे एक छोटी सी खेती का नज़ारा आपको दिखाएंगे। तो आप हमारे इस वीडियो में अंत तक बने रहें। खेतों में पानी कैसे दिया जाता है तो आप देखिएगा हमारे इस वीडियो में। ये क्यारी है, ये पानी का धोरा है, इसे धोरा बोलते हैं इसको। ये धोरा है और एक धोरे से धोरे से होते हुए पानी इस क्यारी में फुल हो चुकी है। देखिए आप, ये पानी से फुल हो चुकी है। अब हम इसको बंद करेंगे, इस धोरे को, इस क्यारी को बंद करेंगे इस मिट्टी से और आगे वाले क्यारी में पानी पहुंचाएंगे। तो ऐसे ये पानी जाता हुआ एक एक क्यारी, ये इस धोरे से पानी, इस धोरे से पानी होता हुआ इस क्यारी में गया। इस क्यारी को बंद कर दिया गया यहाँ से। अब नेक्स्ट क्यारी में पानी जाएगा। ऐसे ही ये लोग हर क्यारी में पानी इसी प्रकार से देते रहते हैं। ये लोग तो कंटिन्यू देते रहते हैं। जब तक पूरी क्यारी या पूरा खेत पानी से नहीं भर जाता तब तक यहाँ पानी चलता रहता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे छोटी छोटी फसल, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चारों तरफ छोटी सी खेती। हम आपको दिखाएंगे कि इन क्यारियों में कौन-कौन सी फसल उगाई गई है। तो आप हमारे इस वीडियो में अंत तक बने रहें। यह लहसुन की फसल है। इन इस क्यारी में लहसुन की फसल उगाई गई है। यह प्याज की फसल है। आप इस क्यारी में देखें, ये प्याज की फसल आप देख सकते हैं। ये प्याज, यह मटर की फसल, यह गोभी की फसल है। ये गोभी का छोटा सा पौधा, अभी इसमें गोभी लगी भी नहीं है।
राजस्थानी भाषा में ये डोलियाँ होती हैं, जो आप ये देख रहे हैं, ये डोली है। और ये जो पार्ट बनाया है, ये है क्यारी है, जिसमें फ़सल उगाई जाएगी। इन फ़सलों में पानी देने के लिए ये पाइप है ये। इन पाइपों के ज़रिए ही इन फ़सलों में पानी दिया जाता है। आप जो ये देख रहे हैं, ये धोरा है। बीच में जो खाली रास्ता सा बना हुआ है, ये धोरा है। और ये क्यारियाँ बनी हुई है, इधर फ़सल लगी हुई है यहाँ की। और यहाँ पे अभी फ़सल उग रही है। इसमें अभी सुबह पानी दे दिया गया है। ये ब्लैक कलर में आपको जो नज़र आ रही है, भैंस है। आपको जो ये दिखाई दे रही है, ये भैंस का बच्चा है, जिसे हम पाडी बोलते हैं राजस्थानी भाषा में। ये गाय भैंसों के लिए चारा है ये। आप जो ये पेड़ देख रहे हैं, ये बील पत्र का पेड़ है। आप जो ये देख रहे हैं, बील है। यह इस गाँव का कुआँ है। यहाँ से ही पहले पानी जाया करता था, लेकिन आज यह सूख चुका है। यह है गोबर है। इस गोबर से गोबर खाद बनाई जाती है। गोबर का खाद फ़सल के लिए बहुत ही उपयोगी, बहुत ही अच्छी है। यह छोटा सा नींबू का बगीचा है यहाँ पे। ये नींबू के पेड़ है ये। अभी हम आपको दिखाएँगे ये नींबू के पेड़। आप ये जो देख रहे हैं, आंवले का पेड़ है ये। आपका जो ये नज़र आ रहे हैं, ये है आंवला, जिससे हम आंवले की सब्ज़ी बनती है, अचार बनता है और मुरब्बे बनते हैं।
देखो ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये है आंवला, जो कि पेड़ पे आते हैं और ये अभी छोटे हैं और मैं इनको खा के आपको दिखाती हूँ।
ये बहुत खट्टे हैं। अब ये वाले आप आंवला जब भी आप खाओगे तो आपको कोई कोई आंवले खट्टे मीठे मिलेंगे। ये बहुत खट्टा आंवला है।
ये नींबू के पेड़ हैं। ये नींबू ग्रीन कलर के अभी ये कच्चे हैं ये। ये है येलो कलर का, ये पकने वाला है। इसके नीचे एक छोटी सी जगह बनाई गई है, जो गर्मियों में यहाँ आराम कर सके, बैठ सके। ये आंवला देख सकते हैं कितने आंवले लगे हुए हैं यहाँ पे। तो ये येलो कलर के नींबू अब आपके सामने आ चुके हैं। इनमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी होती है, जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। विटामिन सी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हम आपसे फिर मिलेंगे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।